ओम शांति। आज 2 नवंबर 2022 है। आज की साकार मुरली में बाबा ने हमें बंधन और संबंध के बीच में कॉन्ट्रास्ट बताया है। कई बार बाबा ने आज ये हमें मुरली में बताया कि इस समय हम कैसे अलग-अलग प्रकार के बंधनों में हैं और सतयुग में हम सब संबंध में होंगे। इस बंधन को संबंध में कैसे परिवर्तन करें, आइए जानते हैं उसकी एक बात आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। देह की आकर्षण के संस्कार जो ना चाहते हुए भी खींच लेते हैं, इस संस्कार को परिवर्तन करने के लिए मुख्य दो बातों का ध्यान रखो। पहली, हर एक के चरित्र को देखना है और दूसरा, चैतन्य अर्थात विचित्र आत्मा को देखना है। वर्तमान समय मुख्य यही पुरुषार्थ चाहिए। जब भी हम स्वयं को देखते हैं या किसी अन्य आत्मा को देखते हैं, संबंधी को देखते हैं, तो कहा तो संबंधी जाता है, लेकिन देख क्या रहे होते हैं? कहीं ना कहीं देह या देह के पुराने संस्कार या देह के स्वभाव, देह का स्टेटस, देह के संस्कारों के वश कोई ना कोई आदत, इन सब को ही हम देखते हैं, इन सब को ही हम चित्त पर रखते हैं। और कहीं ना कहीं हमारे कर्म या हमारा उस आत्मा के प्रति व्यवहार भी उसी पर आधारित हो जाता है। तो उसके पुरानेपन से हम भी बंध जाते हैं और हमारा भी अगला जो संकल्प है या जो बोल है, जो कर्म है, वो उसी के अनुसार होता है। ये है देह की गुलामी, ये है देह का बंधन। बाबा ने इसको देह का आकर्षण नाम दिया। आकर्षण का मतलब सिर्फ सुहावना आकर्षण नहीं होता, लेकिन आकर्षित कर लेना यानी कि हम उसके पीछे ही लग जाते हैं। जैसे जैसे वो बदलता है वैसे वैसे हम बदलने लग जाते हैं, वैसे वैसे ही कर्म हम करने लग जाते हैं। तो केवल अच्छा आकर्षण नहीं, लेकिन कई बार विकर्षण भी एक प्रकार का बंधन ही है, उसमें भी हम आत्माएं कहीं ना कहीं आकर्षित हो जाती हैं। इसलिए आज बाबा ने उसके लिए हमें युक्ति बताई कि जब भी किसी को देखें तो सबसे पहले तो उस आत्मा के चित्र को नहीं, लेकिन विचित्र आत्मा को देखना है।
ये हमारे बंधन को संबंध में परिवर्तन करेगा, क्योंकि उसको विचित्र आत्मा देखते ही भाई भाई का संबंध याद आएगा। या अगर वो ब्राह्मण परिवार की है तो सतयुग में हम कैसे दैवी संबंध में थे ये याद आएगा। और नहीं तो उसे मुझे दैवी संबंध में लाना है, ये सेवा मुझे उसकी करनी है, ये याद आएगा। और दूसरा, जब उस विचित्र आत्मा को देखेंगे तो उस आत्मा के चरित्र को देखना है, चित्र को नहीं। चरित्र को देखेंगे तो देह का भान हमारा भी टूटेगा, उनका भी हम तोड़ सकेंगे और उनके गुणों को अपने अंदर ग्रहण कर सकेंगे, ना कि देह के कारण जो अवगुण हैं उनके अंदर उनको चित्त पे रखेंगे। इसलिए आज सारा दिन बंधन मुक्त स्थिति का अनुभव करने के लिए हर आत्मा से मीठा रूहानी संबंध स्थापित करते चलेंगे और बाबा के इशारों का पालन करेंगे। ओम शांति।